अक्षत, संकल्प, क्षितिज, आभा, स्वाति, विदित, नम्रता, प्रांजल सबके सब सोचने की मुद्रा में कुछ गहरा ही चिंतन कर रहे हैं। चिंता का विषय है छुट्टियां। छुट्टियों में किया क्या जाए? चारों ओर इतनी बड़ी बड़ी इमारतें बन गई हैं कि खेलने का मैदान ही नहीं बचा है। क्यों न इन छुट्टियों में हम रोबोट बनाएं? संकल्प ने कहा। रोबोट? सबने आश्चर्य से कहा। और ऐसा ही आश्चर्य तुम लोगों को भी हो रहा होगा। बच्चे और रोबोट बनाएंगे। लग रहा होगा कि अंकल या तो हवा बांध रहे हैं या पेपर की उड़ा रहे हैं या हवाई किले बना रहे हैं या चुनाव में भाषण दे रहे हैं। यह ठीक है कि ये बातचीत तुम बच्चों की नहीं हो सकती, ये तुम्हारे बच्चों या कह सकते हो उनके भी बच्चों की बातचीत हो सकती है। इसमें चौंकने की क्या बात है, क्या हम रोबोट नहीं बना सकते? संकल्प ने कहा। हमारा रोबोट उन सबसे अलग होगा, वह छोटे मोटे काम नहीं करेगा, वह अनोखा होगा। कैसा अनोखा होगा हमारा अनोखे लाल? हमें ज्यादा चक्कर में नहीं फंसना है, कोई छोटा मोटा यंत्र बना लेते हैं। विदित ने उबासी लेते हुए कहा, छुट्टियों में आराम नहीं करेंगे तो कब करेंगे? संकल्प, यह काम मुश्किल तो है। इस बार आभा बोली। आभा, अगर हम मेहनत करें तो कुछ भी मुश्किल नहीं है। आदमी मेहनत करके ही यहाँ तक पहुँचा है। तुमने तो पिछले वर्ष ही कितना सुंदर अनुवाद यंत्र बनाया था। मैंने कंप्यूटर में फीड करके सारा डायग्राम तैयार कर लिया, जिन पार्ट्स की जरूरत पड़ेगी उसकी लिस्ट भी कंप्यूटर की मेमोरी में डाल दी है। कंप्यूटर के हिसाब से साढ़े छह घंटे काम करें तो एक महीने में रोबोट तैयार हो सकता। सारे बच्चे काम में जुट गए। सब में चुस्ती आ गई, पर प्रांजल और विदित नहीं आई। एक सप्ताह बाद रो पीटकर कंप्यूटर तैयार किया। जिस दिन रोबोट असेंबल हुआ उस दिन सबकी खुशी का ठिकाना नहीं था। उसका रिमोट विदित के हाथ में था और सब रोबोट के परीक्षण के लिए बाजार में घूम रहे थे। संकल्प ने रोबोट को पाँच हजार रुपए का नोट दिया और दस चॉकलेट लाने का निर्देश दिया। रोबोट चल पड़ा। बच्चे उत्सुकता से देख रहे थे। रोबोट दुकान तक पहुंचा तो सब खुश थे। रोबोट ने दुकान में घुसकर अपने आप चॉकलेट का डिब्बा उठा लिया और चल दिया। दुकानदार ने उसको पकड़ना चाहा तो रोबोट ने उसको एक घमूसा जड़ दिया। बेचारे का जबड़ा हिल गया, वह चोर चोर चिल्लाने लगा। रोबोट दुकान से बाहर निकला। उसने आपस में बात करते दो आदमियों के सिर भिड़ा दिए। दोनों दर्द से बिलबिला उठे, चिल्लाने लगे। रोबोट ने एक अंधे की लाठी छीनकर फेंक दी। एक रेस्तरां की किचन में जल रही गैस बुझा दी और लाइटर से रेस्तरां को आग लगाने लगा। संकल्प ने बड़ी कठिनाई से रिमोट द्वारा उसे कंट्रोल किया। सारे बाजार में हड़बड़ी मच गई थी। लोगों ने लेजर गन निकाल ली थी, पर सब ये सोचकर रोबोट पर आक्रमण नहीं कर रहे थे कि पता नहीं कितना पावरयुक्त है। बच्चों की मेहनत पर पानी फिरने वाला था।
सब वहां से रोबोट समेत भागे और नदी के किनारे एकांत में आ गए। सब सोचने लगे कि गड़बड़ कहाँ हुई है। विदित और प्रांजल गायब थे। संकल्प का थोड़ा माथा ठनका। हमने तो इसे आदर्श बनाने का सोचा था, ये तो सारे काम गंदे कर रहा है, उल्टे उल्टे से। ये उल्टराम क्यों हो गया है? अपूर्व ने कहा। ये गड़बड़ झाला सारे काम गलत कर रहा है, ये अब हमारे लिए बेकार हो गया है, इसे बेकार कर देना चाहिए। स्वाति ने कहा। नहीं, इस तरह हमारी मेहनत बेकार हो जाएगी। हम एक बार और परीक्षण करके देखेंगे कि गड़बड़ क्या है। संकल्प ने कहा और फिर सोचते हुए बोला, यहाँ सामने नदी है और हमारी प्रोग्रामिंग के अनुसार इसे डूबते हुए को बचाना चाहिए। क्षितिज, तुम जरा डूबने का अभिनय करना। क्षितिज ने नदी में डूबने का अभिनय किया। रोबोट संचालित होते ही हरकत में आकर अचानक रोबोट ने तेजी से नम्रता को उठाया और नदी की ओर उछाल दिया। इसके बाद वह अपूर्व की ओर बढ़ने लगा। संकल्प ने रिमोट द्वारा शीघ्रता से उसे कंट्रोल किया। नम्रता को क्षितिज ने नदी से निकाला। संकल्प को जैसे सारी गड़बड़ समझ आ गई। उसने सबको इकट्ठा करके कहा, मित्रों, मुझे सारी गड़बड़ समझ आ गई है और इस गड़बड़ के दोषी है सुस्तराम, प्रांजल और विदित। उन दोनों ने ऊँघते हुए अपना काम किया है। दोनों ने प्रोग्रामिंग में गलती की है। ये रोबोट अब हमारे किसी काम का नहीं है। अब ये रोबोट क्या हमारे किसी काम का नहीं है? नम्रता ने रोते हुए पूछा। आइडिया। अचानक आभा ने कहा, ये रोबोट बेकार नहीं है, हमारे काम आएगा। कैसे? ये होली वाले दिन हमारे काम आएगा। मेरे पापा बताते हैं कि जब वो छोटे थे तो खूब रंग डालते थे, गीली होली खेलते थे। आजकल तो ऐसा करने से लोग बहुत लड़ते हैं, तब भी लड़ते थे, पर आज ज्यादा लड़ते हैं। हम इस बार रोबोट द्वारा होली खेलेंगे। एक बड़ा गड्ढा खोदकर उसमें रंग वाला पानी भरेंगे। तुमने देखा होगा कि कैसे उसने उल्टी प्रोग्रामिंग के कारण क्षितिज को पानी से बचाने की बजाय नम्रता को पानी में फेंक दिया। बस अब यही रोबोट सबको रंग वाले गड्ढे में फेंकेगा और हम ताली बजाएंगे। रोबोट का कोई क्या कर लेगा? यानी कि इस बार हम रोबोट वाली होली मनाएंगे। अक्षत ने खिलखिलाकर कहा, हिप हिप, रोबोट वाली होली। सब जैसे झूम उठे। कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारी कहानी आप तक पहुंचे इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। कहानी को सुनने के लिए धन्यवाद।